Hello students, welcome back to your second video and today I am going to teach you your second lesson that is the tomato plant आप प्लेसंता नेम सुनकर ये आपको पता होगा कि क्या पूने वाली है, मैं आज हम एक स्टोरी देखने वाले हैं about the tomato plant आपने सभी में tomato देखा होगा, हम मिलाती है ना, हम किन चीजों में उसको use करते हैं, आप उसको raw ही खा सकते हो, ऐसे कच्छा खाते हो कभी-कभी, कभी-कभी हम क्या करते हैं उसको freeze में रगके उसका ice बना कर भी काते हैं students, yes, tomato है वह ज्यादा तर चुका favorite होता है, मैं उसको salad म यूज करती है, हम tomato sauce यूज करते हैं, yes, आपको chip sandwich के साथ तो हमें वो चाहिए ही होता है, तो tomato is a important vegetable, ये एक vegetable है या fruit है, yes, it is a vegetable, color the vegetable level below, आपको क्या लगता है, एक कौन सा vegetable है, yes, it is a tomato, can you name it, आपको यहाँ पे उसका name लिखना है, और एक tomato अपनी book में drawing करके color करना है, and write the spelling of tomato, tomato का spelling क्या होता है, t-o-m-a-t-o, okay, so ये एक story है, एक vegetable pipe के बारे में, फादर और मदर है, वो market जाते हैं, और उनको एक tomato plant ग्रो करना होता है अपने घर पे, लेकिन उनके साथ क्या होता है, जब वो tomato plant लेने जाते हैं, वो हम इस story में देखने वाले हैं, टीना's father and mother went to buy some plants, I will buy a tomato plants at father, टीना के जो mommy papa है, वो एक दिन market जाते हैं, क्यों चाते हैं, क्यों चाते हैं, क्यों क्या भाई करना होता है, some plants, yes, अगर हमारे घर पे garden है, तो हम plants grow करते हैं, अगर नहीं भी है, तो हम चोटे-चोटे pots में grow करके, हमारे terrace पे, या अगर बहार space है, तो हम grow करते हैं, आसपास tree grow करना अच्छी चीज़ है, वो हमें fresh air देते हैं, इसलिए freeze है, वो हमारे nature में grow करते रहते हैं, तो उन लोगों को भी अपने घर में जो है, अपने garden में कुछ plants grow करने हो थे, तो वो plants लेने के लिए market जाते हैं, तो father क्या खेते हैं, कि उनको क्या खरीदना है, एक tomato plant, he picked up a pot with a small plant in it, this plant is mine, तो जैसे ही वो जाते हैं nursery में, जहांपे सब plants मिलते हैं हमें, जैस roots के साथ जो हम grow करते हैं, हम directly तो किसी को नहीं लाकर रख सकते हैं, हम direct seed से नहीं grow करते हैं, हम क्या करते हैं हमारे जास पास nursery बगे रहा हो, तो हम आसे चुछी चुछी plants लें कि अगर हमारे घर में क्या करते हैं, उसको grow करते हैं, तो उन्होंने क्या किया, जैसे ही वो गए, picked up a pot, means जो plant होते हैं, उसको हम pot में रखते हैं, आपने देखा ही होगा, yes, एक mud का एक pot आता है, जिसके अंदर हम plants रखते हैं, तो pick up my means उन्होंने वहां से वो pot उठा लेते हैं, और वो क्या बोलते हैं कि यह जो small plant है, वो मेरा है, this plant is mine, यह जो plant है, वो मेरा है, mine possessive pronoun में आता है, हमने अमारे previous चैप्टर है वीडियो में देखा था, I will take this one, he said, और उन्होंने कुछ देखे बिना ही, वो plant को उठा लेते हैं, और वो क्या कहते हैं, कि यह plant मेरा है, Is it a tomato plant mother? Ask mother, तो उन्होंने क्या, उन्होंकी ममी जो होती है, वीडिना की जो ममी, उन्होंने उनके फादर को पूछा, कि आपने यह जो plant लें दिया है, डिलेक्ली, येस, ना उन्होंने किसी को पूछा, ना देखा, ना उसमें tomatoes थे, कि वो काफी small था, उन्हों को घर पे लाके grow करना था, तो उनकी मम में उनको पुछी है, कि जो plant आपने grow किया है, वो क्या कौन सा है, इसी तो tomato plant, क्या वो tomato plant है, येस, तो यहां पर एक question दिया है, father wanted to buy a, आपको क्या खरीदना था, tomato, येस, का answer उनको क्या खरीदना था, tomato plant, उन्होंने जैसी वो small plant देखा, उन्हें लगा कि किसका plant है, tomato का, उन्होंने जल्दी से वो pick up कर लिया, उठा लिया, और उन्होंने क्या बला कि ये plant मेरा है, हम इसे गर लेकर चाहिए, ममी का क्या question है, ति जो plant आपने pick up किया है, क्या वो tomato plant है, चलो देखते हैं, of course, don't I know what a tomato plant looks like, left father, तो father का क्या answer होता है, वो कह दें कि अफकोस मुझे पता है कि ये tomato का ही plant है, क्यूंकि हरें plant जो है, उनके leaves होते होते हैं, आपने देखा होगा, coconut tree के leaves जो है, वो थोड़े से बड़े होते हैं, हम उनको कैसे identify करते हैं, उनके leaves से identify करते हैं, rose है, okay, mango plant है, तो उनके leaves के shape हो different होते हैं, तो dad क्या बोल रहे हैं, of course, मुझे पता है कि कि किसका plant है, tomato का, और वो क्या करने लगते हैं, laugh करने लगते हैं, father watered the plant everyday, फिर वो अपने उस plant को अपने घर लेकर आया है, और अपने garden में उन्होंने क्या किया, ऐसे उन्होंने plant कर दिया, और rose को rose क्या करने लगे, हमें अगर आप कोई चीज ग्रो करते हो, हम plants grow करते, तो plant ऐसे ही तो नहीं grow हो जाते हैं, हमें उनके लिए क्या खरना पड़ता है, उनको अच्छे से पहले मर्ड में उनको डालना पड़ता है, यस उसको rose water देना पड़ता है, प्रॉपर sunlight देनी पड़ती है, तब जाकर एक tree जो है, plant वो grow होता है, Soon we'll have many tomatoes, he said, और पापा उसको rose water करते थे, और क्या कोते थे, कि जल्दी से यह जब बिग होगा, तो बहुत जल्दी इस पे क्या आजाएंगे, tomatoes आजाएंगे, One morning mother got father to the garden, और फिर एक दिन सुबह क्या हुआ, मुमी ने पापा को जो है वो garden में बुलाई, Come and look at your plant, she said, और उन्होंने बोला, क्या आओ आकर देखो, क्या आपके plant में क्या हो गया है, क्या दिख रहा है, Father ran out happily to look at his plant, और जैसे ही मुमी ने उनको आवाज दिया, उनको क्या दगा, वो भी क्या बाद रहे दे कि सुन ही हमारे जो plant है, उसमें tomatoes आ जाएंगे, तो जैसे ही मुमी ने उनको आवाज दिया, तो वो क्या सुच्टे है, कि जदी से हमारे जो plant में tomatoes आ गये हैं, इसलिए मुमी उनको देखने कि ये garden में बुला रहे हैं, It was covered all over with yellow marigold grass, पापा जो है वो running, happily run करकर garden की तरह गये, अपने tomatoes को देखने ने लिए, लेकिन वहाँ जाके उन्होंने क्या देखा, see, क्या देखा, उन्होंने पिच्छों में दिखा दे रहा है, कि tomatoes के जगा पे क्या आ गये है, marigold, marigold एक flower का name है, yellow color के जो flowers आते हैं, yes, जिससे हम हार अगेरा भी बनाते हैं wedding में, तो वो marigold का plant होता है, so, वहाँ पर क्या आगये, उनके plant पर tomato की जग़ा पर क्या हो गया था, पूरे marigold आ गये, तो क्या पापा tomato plant लाये थे, गर no, tomato की जग़ा पर कौन सा plant आ गया है उन्हों से, मैं ने लेकाने मामी बार सुनी नहीं ममी ने बोला था कि ठीक से देख लो कि दॉननोंने क्या कहा था कि वह बहुत स्वार थे तो किसका प्लांट है तमेंटो का उसको बाते लिए दर करने के बाद जब गई हो गया तो उसको फिर पर घर मेसरे आ Psalणगे मैं इकोड़ टाइब फादर को शॉक था कि वह टमेटो प्लांट लाया था कि घर पे उंको फ्रेश टमेटो मिल सके इसलिए वो ग्रोव करना चाते थे लेकिन गलती से उसकी जग़े उनको क्या आगया मैं इन ग्रोड़ प्लांट तो यह स्टोरी थी अब आपको स्टोरी